Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. So friends, today we are going to start chapter number 2, Structure of Atom. So friends, hope so आपने मेरे प्रीवियस चैप्टर को बहुत अच्छे से किया होगा। उसमें जितने क्वेश्चंस, जितने कंसेप्ट थे, उन्हें बहुत अच्छे से कर लिया होगा। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं as per the videos. So students, आज हम शुरू करने वाले हैं structure of atom. Chapter second को शुरू करने से पहले आपको एक अच्छी सी चीज बताती हूँ। जैसे कि चैप्टर का नाम है स्ट्रक्चर ऑफ एटम, यानी कि हम एटम से डील करने वाले हैं। तो आप सबको पता ही होगा atom basically electrons, protons और न्यूट्रॉन्स का बना होता है। सो, देखिए, चैप्टर को शुरू करने से पहले एक छोटी सी बात आपके लिए। Think like a proton, always positive. So सारे जने मोटिवेटेड हो जाइए क्योंकि ये चैप्टर बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही मजा आने वाला है। अपनी कॉपीज को ले लीजिए और अपनी सीट को बाँध लीजिए क्योंकि बहुत मजा आने वाला है। तो मैंने जैसे कि कोट बोला भी थिंक लाइक अ प्रोटॉन, आप आगे जाके देखने वाले हैं भी प्रोटॉन क्या होता है, पॉजिटिवली चार्ज स्पीशीज होता है, विच इज ऑलवेज पॉजिटिव। तो हमें उसकी तरह ही सोचना चाहिए, हमेशा से ही पॉजिटिव रहना चाहिए। So now I am going to start my chapter. Before that, जिन्होंने मेरी वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरे चैनल का नाम है Shourya Grover. तरीका आपको मैंने स्क्रीन पर दिखाया है। आपने क्या करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है। बेल आइकन को प्रेस करने से क्या होगा, मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपकी स्क्रीन पर ऑटोमेटिकली आ जाएगी। So now you can like my video also and share my video also. So I am going to start with the structure of atom. सबसे पहले हम देखने वाले हैं एटम क्या होता है। हमने प्रीवियस चैप्टर के अंदर डेल्टन एटॉमिक थ्योरी पढ़ी थी, ठीक है, तो उसके क्या पोस्टुलेट्स थे और उससे हमें क्या सीखने को मिला, प्लस एटम की डिस्कवरी, यानी कि एटम के अंदर जो पार्टिकल्स हैं उनकी डिस्कवरी कहाँ से हुई। सो, अब हम चलते हैं हमारे टॉपिक की तरफ। So students, as I told you that Dalton atomic theory हमने प्रीवियस लेक्चर के अंदर देखी थी। डेल्टन एटॉमिक थ्योरी के अकॉर्डिंगली डेल्टन साइंटिस्ट ने ये बोला था भी जो एटम होता है, atom is the smallest indivisible particle. I am repeating the word indivisible because indivisible का मतलब है भी हम उसे डिवाइड नहीं कर सकते, ठीक है। मतलब कि एटम क्या है, मैं बात कर रही हूँ एटम की, तो एक एटम इनडिविजिबल पार्टिकल है जिसको मैं फर्दर डिवाइड नहीं कर सकती, जिसे मैं फर्दर तो, तोड़ नहीं सकती। लेकिन कुछ मतलब डिस्कवरीज के बाद ये देखा गया भी एटम जो है वो इनडिविजिबल नहीं है, ठीक है, हम उसे डिवाइड कर सकते हैं। It can be divided into three fundamental particles. Basically होते तो क्या है, देखिए 35 सब एटॉमिक पार्टिकल्स, इन सब एटॉमिक पार्टिकल्स में से तीन पार्टिकल्स जो होते हैं वो होते हैं हमारे फंडामेंटल पार्टिकल्स। फंडामेंटल पार्टिकल्स वो पार्टिकल्स हैं जो एटम, मतलब जिनसे एटम बना होता है, ठीक है। तो मैंने आपको बोला कि डेल्टन एटॉमिक थ्योरी के अकॉर्डिंगली एटम क्या था, इनडिविजिबल पार्टिकल। सो मैं आपको बता रही थी भी एटम क्या है बच्चों, एटम इनडिविजिबल पार्टिकल है, मतलब जिसे मैं डिवाइड नहीं कर सकती। लेकिन कई डिस्कवरीज के बाद ये पता चला भी बेसिकली 35 सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं। सब मतलब उसके अंडर जो आ रहे हैं, समझ रहे हो ना। आप कहोगे मैम सब एटॉमिक पार्टिकल्स कौन से, तो 35 सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं जिनमें से तीन पार्टिकल्स कहलाते हैं fundamental particles. Fundamental particles responsible होते हैं for the formation of atom. कौन से कौन से होते हैं ये? सबसे पहला होता है electron, सेकंड होता है प्रोटॉन और थर्ड होता है न्यूट्रॉन। ठीक है स्टूडेंट्स, तो मैंने आपको बोला भी एटम तीन फंडामेंटल पार्टिकल से बना है, तीन बेसिक पार्टिकल से बना है, जिससे उसकी कॉन्स्टिट्यूशन हुई है, जिससे उसकी फॉर्मेशन हुई है। जैसे आप सबने देखा होगा नाइन्थ टेंथ क्लास में हम बोलते हैं भी एक ह्यूमन बॉडी जो है वो एक बेसिक यूनिट सेल से बनी होती है। सिमिलरली अगर मैं एटम की बात करती हूँ तो एटम तीन फंडामेंटल पार्टिकल से बने होते हैं, that is electron, proton and neutron. So students, अब मैं ये कह सकती हूँ कि डेल्टन एटॉमिक थ्योरी किस वजह से फेल हुई, क्योंकि उसने बोला था atom is the smallest indivisible particle, but that is wrong because atom से भी स्मॉलेस्ट पार्टिकल्स हैं। कौन से कौन से? Electrons, protons and neutrons. So अब हम चलने लगे हैं सबसे पहले इन तीन फंडामेंटल पार्टिकल्स की डिस्कवरी पे, यानी कि बेसिकली ये आए कहाँ से, इन्हें हमने डिस्कवर कैसे किया। क्योंकि जब डेल्टन ने अपना एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था तो डेल्टन ने कहा था भी एटम के आगे कोई और पार्टिकल्स नहीं है, एटम ही सबसे छोटा पार्टिकल है, ठीक है। लेकिन ये पार्टिकल्स हमें कैसे पता चले? सो, अब हम देखने लगे हैं discovery of electron. So students, I was telling you the discovery of electron. Electron की डिस्कवरी कहाँ हुई, हमने electron को कैसे डिस्कवर किया, मतलब हमें कैसे पता चला भी हाँ जी ये फंडामेंटल पार्टिकल प्रेजेंट है, ठीक है। तो electron की डिस्कवरी को हम क्या कहते हैं, हम इसे कहते हैं study of cathode rays.
अब आप बोलोगे मैम कैथोड रेज क्या हुई? कैथोड रेज की वजह से ही हम electron की discovery कर पाए, ठीक है। देखिए इसके अंदर क्या होता है। सो स्टूडेंट्स, अभी मैंने आपको बताया भी स्टडी ऑफ कैथोड रेज की हेल्प से हमने discovery की electron की। सॉरी, हमने नहीं, साइंटिस्ट ने discovery की। तो कौन से साइंटिस्ट ने electron को डिस्कवर किया? जे जे थॉम्सन। अब देखिए विलियम क्रूक एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया, ठीक है। उन्होंने क्या किया बच्चों, उन्होंने बताया भी हम इलेक्ट्रिसिटी का कंडक्शन करवा सकते हैं थ्रू गैस, गैसेस, यानी कि गैसेस की हेल्प से जब इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करवाएँगे तो उस टाइम पर इलेक्ट्रॉन्स की discovery होगी, ठीक है। सो आप लिख सकते हो he explained through conduction of electricity by gases. अब विलियम क्रुक साइंटिस्ट ने क्या किया, विलियम क्रुक साइंटिस्ट ने क्या लिया, एक डिस्चार्ज ट्यूब ली। उस डिस्चार्ज ट्यूब में उसने दोनों तरफ इलेक्ट्रोड्स लगा दिए। आइए अब मैं आपको डायग्राम दिखाती हूँ, उससे पहले आप ये नोट डाउन कीजिए भी discovery of electron किसने की, जे जे थॉम्सन ने। discovery of electron हमें कहाँ से पता चला, जब हमने कैथोड रेज की स्टडी करी। इस बेसिकली एक्सपेरिमेंट में क्या हुआ था, इन्होंने एक्सप्लेन किया था इस एक्सपेरिमेंट को through the conduction of electricity by the help of gases. So इसे नोट कीजिए, फिर मैं आपको दिखाती हूँ डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट से विलियम क्रुक साइंटिस्ट ने कैथोड रेज और इलेक्ट्रॉन्स के बारे में क्या बताया। सो, जैसे कि अभी मैंने बोला कि विलियम क्रुक ने डिस्चार्ज ट्यूब की हेल्प से एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया। सो, आपके सामने ये डायग्राम है डिस्चार्ज ट्यूब का, जहाँ पर स्टूडेंट्स हमने क्या लिया है, इसके अंदर गैस फिल की है एट एटमॉस्फेरिक प्रेशर, इसके अंदर गैस प्रेजेंट है, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे। सेकेंड चीज, यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, ये है एनोड और ये है कैथोड, ठीक है, ये है एनोड एंड ये है कैथोड। तो ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स इसने फिल की, मतलब फिट किए हैं, ये साइड से इसने ऐसे फिट किए हैं, प्लस इसने इस एक्सपेरिमेंट में एक वैक्यूम ट्यूब भी लगाया। वैक्यूम मतलब पंप हम किस लिए लगाते हैं, क्योंकि ये प्रेशर को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। आप ये देख सकते हो, छोटा सा इसको ऐसे ऐसे प्रेस करते हैं ताकि इसका प्रेशर क्या कर सके, कम कर सके या इंक्रीज कर सके। सो बेसिकली इस एक्सपेरिमेंट के अंदर हम प्रेशर को डिक्रीज करने वाले हैं। फिर देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया है, इन दोनों इलेक्ट्रॉन्स को एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया है। सो, अब क्या होगा, हम यहाँ पर प्रेशर को रिड्यूस करते जाएँगे और क्या देखने वाले हैं, बहुत सारे पॉइंट्स देखने वाले हैं भी जिससे electron की discovery कैसे होगी। सो, सबसे पहले तो लिखिए भी ये एक्सपेरिमेंट किसने दिया, it was given by William Crookes, उन्होंने इसे परफॉर्म किया था। कब दिया था, 1879 के अंदर दिया था।
उसके बाद जो यहाँ डिस्चार्ज ट्यूब ली गई है ये 60 सेंटीमीटर लॉन्ग है, ठीक है। दो मेटल इलेक्ट्रोड्स लगाए हैं, जैसे कि मैंने आपको बोला एक कैथोड है एक एनोड है, तो हमने ये कैथोड और ये एनोड यहाँ पर मेटल इलेक्ट्रोड्स फिट किए हैं। उसके बाद स्टॉप क्लॉक इसलिए लगाते हैं ताकि उसे मैनेज कर सके, ठीक है, टाइम को। और फिर आता है वैक्यूम पंप। वैक्यूम पंप हम इसलिए यूज करते हैं ताकि ये जो प्रेशर है, वैक्यूम से जो प्रेशर क्रिएट होता है, मतलब हम उस प्रेशर को रिड्यूस कर सके बेसिकली, ठीक है। उसके बाद देखिए ये ट्यूब्स जो होती है डिस्चार्ज ट्यूब्स, इनको हम क्रुक्स ट्यूब भी बोलते हैं। अब क्वेश्चन आपके माइंड में आएगा भी इसे हम क्रुक्स ट्यूब क्यों बोलते हैं? बिकॉज विलियम क्रुक ने इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म किया था, तो उन्होंने इस डिस्चार्ज ट्यूब को बोल दिया था क्रुक्स ट्यूब। तो सबसे पहले इसे नोट कीजिए, फिर आपको बताऊंगी पॉइंट्स जो हमने इस एक्सपेरिमेंट में देखे, जो ऑब्जर्व किए जब प्रेशर को रिड्यूस कर दिया गया। तो सो वीडियो को पॉज करना है स्टूडेंट्स और इसे फिर नोट डाउन करना है। अब हम देखने वाले हैं कि जब इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करवाया तो क्या ऑब्जर्व किया गया, क्या ऑब्जर्वेशंस है। सबसे पहले ऑब्जर्वेशन ये थी बच्चों भी हमने जो यहाँ हाई वोल्टेज की मैंने बात की है, ये अबाउट 10,000 वोल्ट लगाएगी बिटवीन दीज टू इलेक्ट्रॉन्स। तो जब हमने वोल्टेज अप्लाई करी, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी की कंडक्शन करवाई through gases, as I told you भी इस एक्सपेरिमेंट के अंदर इलेक्ट्रिसिटी की कंडक्शन करवाते हैं थ्रू गैसेस। सो इन्होंने क्या करा, हाई वोल्टेज अप्लाई करी 10,000 वोल्ट की बिटवीन दीज टू इलेक्ट्रॉन्स। अब सबसे पहली चीज, सबसे पहला केस देखा गया जब प्रेशर 1 एटीएम था। जब प्रेशर 1 एटीएम था तो कोई करंट फ्लो नहीं करता। क्यों? क्योंकि गैसेस क्या होती हैं, पुअर कंडक्टर होती हैं ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। अब आपको मैं एक चीज और बताती हूँ बच्चों, आप सब कहोगे भी मैम इसके बाद जैसे मैं आपको दिखाऊंगी, ये तो हमारी फर्स्ट ऑब्जर्वेशन थी जब हमने प्रेशर 1 एटीएम रखा, लेकिन मैंने आपको क्या बोला था, प्रेशर हमेशा लो रखना है। रीजन क्या है लो प्रेशर रखने का, ताकि जो गैसेस हैं, ठीक है, वो इजीली आयनाइज कर दे। जब वो किसी भी एलिमेंट को आयनाइज करेंगी तो वो इलेक्ट्रॉन्स में टूटेगा, ठीक है, electron एमिट होगा आयोनाइजेशन पे। तो आयोनाइजेशन अगर करवाने के लिए यूजुअली प्रेशर को लो रखा जाता है, इसलिए मैं बार-बार बोल रही थी कि लो प्रेशर देंगे, लो प्रेशर करेंगे। तो देखो सबसे पहला प्रेशर मैंने दिया 1 एटीएम, कोई करंट फ्लो नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि गैसेस क्या होती हैं, पुअर कंडक्टर होती हैं इलेक्ट्रिसिटी की, ठीक है, तो वो कंडक्ट नहीं करवाएंगी इलेक्ट्रिसिटी, क्योंकि प्रेशर इतना है भी गैस वैसे की वैसे उसके अंदर प्रेजेंट है। अब देखना मैं क्या करूंगी, इस प्रेशर को रिड्यूस कर दूंगी सेकेंड ऑब्जर्वेशन में, फिर मैं फिर उसे रिड्यूस करूंगी तो हमें क्या ऑब्जर्व करने को मिलेगा। सो, सबसे पहले आप पॉइंट फर्स्ट नोट डाउन कीजिए, फिर जब हमने 10,000 वोल्ट, बेसिकली 10,000 वोल्टेज हम तीनों टाइम में प्रोवाइड करेंगे, इससे क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करवाएंगे। सो प्रेशर क्या रखा, 1 ATM, no current flows due to gases are poor conductor of electricity. अब देखते हैं सेकेंड ऑब्जर्वेशन क्या थी।
Then second observation के अंदर क्या नोट किया गया भी अब हमने क्या किया, पहले प्रेशर जो था 1 एटीएम था, अब उस प्रेशर को हमने about 10 raise to the power minus two ATM reduce कर दिया। एटीएम प्रेशर की यूनिट होती है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, जिसे हम बोलते हैं बेसिकली। तो एटीएम वही है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, गैस को मैंने एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे लिया था। तो जब मैंने प्रेशर को, प्रेशर को रिड्यूस किया, यानी कि मैंने कितना प्रेशर कर लिया, 1 M M to near about 10 M M pressure मैंने कर दिया। सो, बच्चों इस केस में क्या होता है, आपको दिख रहा है ये करंट फ्लो करने लग जाएगा, करंट फ्लो करेगा, रेस चलने लग जाएँगी फ्रॉम कैथोड टू एनोड, ठीक है। वोल्टेज उतनी रखी है, हाई वोल्टेज रखी है, लेकिन यहाँ पर इस टाइम पर हमने प्रेशर को रिड्यूस कर दिया। तो हमने क्या ऑब्जर्व किया भी current started flowing from cathode to anode. In electrodes में से हमने ये ऑब्जर्व किया भी कुछ रेज जो है वो कैथोड से एनोड की तरफ जा रही हैं। कलर्ड ग्लो, एक चीज और बच्चों, जब ये रेज जा रही थी तो इनका कुछ ग्लो जो थी, इनकी अपीयरेंस जो थी वो बहुत कलर्ड थी, तो हमें यहाँ पर कलर्ड ग्लो भी ऑब्जर्व करने को मिला। अब हमें ये तो पता नहीं था भी ये electron है क्या है, कौन सी रेज है। सो अब हमने थर्ड ऑब्जर्वेशन के अंदर क्या नोटिस किया, उससे हमें क्लियर होगा भी ये क्या चीज थी। तो जो सेकंड मतलब सेकंड ऑब्जर्वेशन थी वो ये थी भी जब प्रेशर को 1 एटीएम से हमने 10 raise to the power minus two ATM किया, सो क्या हुआ, करंट जो है वो फ्लो करने लग गया और रेज जो है वो कैथोड से एनोड की तरफ ट्रैवल करने लगी। आप ये देख सकते हैं ये इधर ट्रैवल कर रही है। अब ये इतनी स्पीड से बच्चों ट्रैवल कर रही थी भी इसे आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल हो रहा था, ठीक है। तो अब हम थर्ड ऑब्जर्वेशन के अंदर क्या देखते हैं जिससे इसकी आइडेंटिफिकेशन भी हो जाएगी। सो इसे पहले नोट डाउन कर लीजिए। अब हम चलते हैं थर्ड ऑब्जर्वेशन की तरफ। सो स्टूडेंट्स अब आता है थर्ड ऑब्जर्वेशन। अब जैसे कि फर्स्ट ऑब्जर्वेशन में हमने ये देखा भी हमने प्रेशर 1 एटीएम लगाया था, राइट, कोई करंट फ्लो नहीं किया। क्यों? क्योंकि गैसेस क्या होती है, poor conductor of electricity. Second case के अंदर हमने ये देखा भी प्रेशर को हमने 10 raise to the power minus two ATM reduce कर दिया। उससे क्या होता है भी करंट फ्लो करने लग जाता है, कैथोड से एनोड की तरफ कुछ रेज जा रही होती हैं, ठीक है। लेकिन हमें स्टूडेंट्स ये चीज जरूर ध्यान रखना, वो हमें विजिबल नहीं है रेज, इतनी फास्ट मूविंग पार्टिकल्स हैं। तो फिर क्या किया, थर्ड एक और मतलब केस देखा गया जिसके अंदर प्रेशर और रिड्यूस कर दिया गया। तो जब प्रेशर रिड्यूस किया गया 10 raise to the power minus four ATM, यानी कि अबाउट 0.01 एमएम प्रेशर कर दिया गया, तो गैस डिसअपियर कर जाती है। मैंने क्या कहा था, यहाँ पर गैस प्रेजेंट है एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, लेकिन जब प्रेशर मैंने इतना रिड्यूस कर दिया गैस डिसअपियर कर जाएगी, लेकिन क्या चीज ऑब्जर्व की, की गई भी करंट अभी भी फ्लो कर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, अब इसे ऑब्जर्व करने के लिए भी ये जो रेज जा रही है ये एक्चुअल में है क्या, तो हमने क्या किया, एक परफोरेटेड एनोड, ये परफोरेटेड एनोड होता है जिसमें एक होल होता है स्टूडेंट्स। परफोरेटेड एनोड हम इसलिए यूज करते हैं ताकि जो रेज है वो उसमें से एक पेनिट्रेट करके, जैसे ऐसे है वो इसमें से ऐसे आ रही थी, परफोरेटेड एनोड क्या करेगा, ये रेज इसमें से ऐसे ट्रैवल करके बाहर निकल जाएँगी। तो ये ऑब्जर्व किया गया अभी जब ये रेज इस परफोरेटेड एनोड को क्रॉस करके गई तो ये एनोड इलेक्ट्रोड लगा हुआ है, मैं यहाँ दिखा रही हूँ आपको, ये एनोड है मेरा। ये एनोड के पीछे बच्चों एक ग्रीनिश ग्लो देखा गया, फेंट ग्रीनिश ग्लो देखा गया, यानी कि ये रेज को विजिबल करवाने के लिए हमने परफोरेटेड एनोड लगाया था ताकि हम देख सकें भी जो इतने फास्ट मूविंग पार्टिकल्स हैं ये, ये क्या चीज है, क्योंकि हमें उस टाइम पे नहीं पता था भी ये इलेक्ट्रॉन्स हैं। सो इसे देखने के लिए हमने इसे क्रॉस करवाया तो हमने ऑब्जर्व किया ये ग्रीनिश ग्लो है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक बॉल है, एक वाइट दीवार है, आपने बॉल को एक मड में, मतलब वो जैसे मिट्टी उसके ऊपर लगी हुई है, आप बॉल का ऐसे हिट कर रहे हो दीवार पे, तो दीवार पे क्या होता है, उसके ऊपर स्पॉट रह जाता है। वो क्या इंडिकेट करता है, अभी बॉल के ऊपर वो स्पॉट था, यानी कि सिमिलरली हमें पता चला भी इलेक्ट्रॉन्स आ रहे थे। अब हमें कैसे पता चला इलेक्ट्रॉन्स, जैसे मैंने आपको बोला था हम प्रेशर को रिड्यूस करेंगे, हम प्रेशर को लो करेंगे। लो प्रेशर पे क्या होता है, आयोनाइजेशन अकर करती है। जब भी आयोनाइजेशन टेक प्लेस करती है तो इलेक्ट्रॉन्स एमिट होते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स एमिट हुए हैं, क्यों? क्योंकि प्रेशर बहुत ज्यादा रिड्यूस कर दिया गया है। सो लो प्रेशर पे ये ऑब्जर्व किया गया भी परफोरेटेड एनोड से क्रॉस करती हुई रेज ने ग्रीनिश ग्लो उस पे क्या शो किया, एनोड के बिहाइंड शो किया, जिसने हमें क्या बताया भी इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, अब एक क्वेश्चन और आता है हम सबके माइंड में भी मैम हम कैथोड रेज, मतलब बेसिकली जो इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी होती है, मैंने बोला था स्टडी ऑफ कैथोड रेज से पता चलता है, तो हमने इसका नाम कैथोड रेज क्यों रखा, या मैं कहूँ भी इलेक्ट्रॉन्स को हमने कैथोड से क्यों कंपेयर किया, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन्स या ये रेज जो है बेटा ये कैथोड से आती हुई दिखी, दिखी मतलब हमने ये कंफर्म नहीं किया भी ये यहाँ से आ रही है, बेसिकली ये गैस से निकल रही है ना सारी, क्योंकि हमने इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करवाई, तो ये हमें इस तरफ से आती हुई दिखी, इसीलिए हमने इसे कैथोड रेज बोल दिया। ये कैथोड जो इलेक्ट्रॉड यहाँ लगा हुआ है इस तरफ से ये एनोड की तरफ जा रही थी, तो इसे बोल दिया गया कैथोड रेज या फिर इलेक्ट्रॉन्स भी कह सकते हो। ठीक है, और अब हम देखने लगे हैं प्रॉपर्टीज ऑफ कैथोड रेज, यानी कि प्रॉपर्टीज जिससे हमें ये पता चल जाता है भी इलेक्ट्रॉन क्या-क्या बिहेवियर शो करता है। ठीक है, और कैथोड रेज मतलब कैसे शो करती है भी अगर हम इसके अंदर कुछ रख देंगे तो उससे क्या होगा। तो सबसे पहले एक बार इसको फिर से रिवाइज करते हैं थर्ड पॉइंट को भी क्या था, प्रेशर रिड्यूस कर दिया गया ten raise to the power minus four ATM, gas क्या हो गई, डिसअपियर कर गई, लेकिन करंट स्टिल फ्लो कर रहा था। ठीक है, अब देखो गैस डिसअपियर होगी लेकिन आयोनाइजेशन तो हुई ना, आयोनाइजेशन हुई, वो स्प्लिट हो गए, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स में, और फिर वो फ्लो करने लगे, गैस डिसअपियर होगी, तो करंट अभी भी फ्लो कर रहा है। If perforated anode is used, a faint greenish glow is seen behind the anode.
ठीक है, तो अब हम करने वाले हैं स्टूडेंट्स प्रॉपर्टीज। उससे पहले आप इस डायग्राम को बना लीजिए, क्योंकि जैसे तीन मैंने आपको बताई है ऑब्जर्वेशन, तीनों में अलग-अलग डायग्राम मैंने शो किया है, तो आपने भी वैसे ही बनाना है। अब हम चलने वाले हैं प्रॉपर्टीज ऑफ कैथोड रेज पे। तो स्टूडेंट्स, अभी हमने देखा था experiment by the William Crookes scientist. Now I am going to tell you about the properties of cathode rays. Jin cathode rays की हम बात कर रहे थे, जो ट्रैवल कर रही थी फ्रॉम कैथोड टू एनोड, ठीक है, तो अब हम उसके बारे में स्टडी करने वाले हैं। हाँ जी, सो देखिए यहाँ पर अब सबसे पहली प्रॉपर्टी क्या देखी जाती है बच्चों? सबसे पहली प्रॉपर्टी ये देखी जाती है कि कैथोड रेज क्या करते हैं, एक शार्प शैडो प्रोड्यूस करते हैं कोई भी सॉलिड ऑब्जेक्ट अगर उसके पाथ में रख दें। नहीं समझ आया? कोई बात नहीं। ये देखिए, मैंने बोला था कैथोड रेज ऐसे जा रही है, ठीक है, कैथोड से एनोड की तरफ जा रही है। अब क्या किया मैंने, फॉर एग्जाम्पल मैंने कोई एक सॉलिड ऑब्जेक्ट ले लिया, ये मेरा सॉलिड ऑब्जेक्ट है, ये मेरा सॉलिड ऑब्जेक्ट है, मैंने ऐसे ले लिया। कैथोड रेज जब ऐसे ट्रैवल कर रही थी स्टूडेंट्स, तो इस ऑब्जेक्ट की शैडो यहाँ प्रोड्यूस हुई ZNS स्क्रीन पर। आप देखिए मैंने क्या किया, कैथोड रेज ट्रैवल कर रही थी from cathode to anode and we observed that there a shadow is produced of cathode rays. इसकी एक शैडो प्रोड्यूस होगी। अब इसका क्या मतलब हुआ, अगर ये ऐसे जा रही है तभी शैडो बन रही है। अगर मैं यहाँ खड़ी हूँ फॉर एग्जाम्पल और अंधेरा, मतलब अंधेरे वाला कमरा है और पीछे से फ्लैश लाइट ऑन होती है, तो मेरी शैडो यहाँ प्रोड्यूस होगी फॉर श्योर। ट्राई भी कर सकते हो घर में। मैं यहाँ खड़ी हूँ, मेरे पीछे से फ्लैश लाइट प्रोड्यूस की गई, मेरी शैडो सामने यहाँ प्रोड्यूस होगी। इसका मतलब क्या हुआ भी वो रेस स्ट्रेट ट्रैवल कर रही थी। सिमिलरली ये सॉलिड ऑब्जेक्ट है, ये कैथोड रेज ट्रैवल कर रही है, तो इसकी शैडो यहाँ प्रोड्यूस हुई, कुछ इस तरह से शैडो दिखी, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ भी ये रेस स्ट्रेट जा रही थी तभी इसकी शैडो यहाँ प्रोड्यूस हुई। सो इससे क्या पता चलता है भी cathode rays travel in a straight line, ठीक है। सो देखिए क्या है property, it produces a sharp shadow of the solid object. ये मैंने एक एग्जाम्पल लिया है, बेसिकली सॉलिड ऑब्जेक्ट मैंने यहाँ बना के दिखाया है, ठीक है। It produces a shadow of solid object placed in their path. तो यहाँ से क्या ऑब्जर्व किया गया, it shows cathode rays travel in straight line, भी वो स्ट्रेट लाइन के अंदर ट्रैवल करती हैं। अब आपने क्या करना है बच्चों, इसको बना लेना है, क्योंकि जब आप ड्रॉ करोगे तब आप उसे इजीली समझ पाओगे, रट्टा नहीं मारना। सो इसे ड्रॉ करके इस पॉइंट को नोट डाउन कीजिए। अब हम चलते हैं second property of cathode rays की तरफ। सो अब आती है second property of cathode rays. Student, second property क्या है? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस क्रुक्स ट्यूब में यानी कि डिस्चार्ज ट्यूब के अंदर एक लाइट पेडल व्हील डाल दूँ, व्हील होता है ना, व्हील डाल देती हूँ अगर इसके पाथ के अंदर, मतलब कैथोड रेज ऐसे जा रही थी, मैंने इसके पाथ में एक व्हील डाल दिया कुछ इस प्रकार का, तो देखिए ये क्या हो जाएगा, ये रोटेट करने लग जाएगा, गोल गोल घूमने लग जाएगा ये व्हील। इसका मतलब क्या होता है भी कैथोड रेज किसकी बनी हुई है, मटेरियल पार्टिकल्स की। सो सेकेंड प्रॉपर्टी ये है, if a light pedal wheel is placed in its path, अगर हम लाइट पेडल व्हील रखेंगे तो it will start rotating, which proves that cathode rays is made up of material particles. सबसे पहले प्रॉपर्टी क्या थी हमारी, अभी आपको मैंने एक प्रॉपर्टी बताई थी भी cathode rays travel in straight line. सबसे पहली प्रॉपर्टी वो थी, हमने उसे कैसे समझा था, एक ऑब्जेक्ट रखा था, उसकी शैडो प्रोड्यूस हुई तो उससे समझा। फिर सेकंड प्रॉपर्टी हमने ये देखी भी कैथोड रेज मटेरियल पार्टिकल की बनी होती हैं, क्यों? क्योंकि अगर कोई इसके अंदर हम रास्ते में कोई चीज रख दे तो वो व्हील को रोटेट करने लग जाती है। ठीक है, सो इसे नोट डाउन कर लीजिए, आप डायग्राम भी देख सकते हैं। ठीक है, सो अब हम स्टूडेंट्स करने वाले हैं थर्ड प्रॉपर्टी। तो स्टूडेंट्स अब आती है थर्ड प्रॉपर्टी ऑफ कैथोड रेज। देखिए थर्ड प्रॉपर्टी क्या है, उससे पहले फर्स्ट एंड सेकंड को एक बार रिवाइज करते हैं। Cathode rays travel in straight line, cathode rays are made up of material particles. Now comes the third property, that is when an electric field, जब एक इलेक्ट्रिक फील्ड हम अप्लाई करते हैं, is applied on cathode rays, they are deflected towards positive plate of electric field. देखिए क्या होता है, जब भी ना कैथोड रेज जैसे ट्रैवल कर रही है, फॉर एग्जांपल हमने क्या किया, इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करी, जैसे यहाँ से इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करी ऊपर से, तो कैथोड रेज उस तरफ डिफ्लेक्ट हो जाएँगी, उस तरफ मुड़ जाएँगी। रीजन भी कैथोड रेज नेगेटिव चार्ज होती हैं, ठीक है, और वो पॉजिटिव प्लेट की तरफ क्यों जाएगी, क्योंकि नेगेटिव पॉजिटिव को अट्रैक्ट करता है। सो क्या हो जाएगा, ठीक है, when an electric field is applied on cathode rays, मतलब मैंने ऐसे लगाया जैसे मैग्नेटिक फील्ड होती है, एक होती है इलेक्ट्रिक फील्ड, तो जब मैं इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करूँगी कैथोड रेज पे तो कैथोड रेज उस तरफ डिफ्लेक्ट हो जाएँगी जहाँ पर पॉजिटिव प्लेट प्रेजेंट होगी। इसका मतलब क्या है, वे कैथोड रेज क्या कैरी करती हैं, नेगेटिव चार्ज, इसीलिए electron पे क्या चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज होता है। सो एक बार इसे नोट डाउन कीजिए, ये तो जस्ट मैंने एग्जाम्पल बताया है भी कैथोड रेज ऐसे जा रही थी, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड लगाई और पॉजिटिव प्लेट ऊपर है तो वो ऊपर की तरफ डिफ्लेक्ट हो जाएगी, मतलब ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगी, वहीं चलने लग जाएगी, जहाँ पर वो है उधर चली जाएगी। ठीक है, तो इसे नोट कीजिए, when an electric field is applied on cathode rays, they are deflected towards the positive plate of electric field, that is they carry negative charge.
अब देखो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है? When cathode rays strike a metal foil, जब कैथोड रेज किसी मेटल फॉइल को ऐसे स्ट्राइक कर रही है तो क्या करती है, वो जो मतलब मेटल फॉइल है वो हॉट हो जाता है, गर्म हो जाता है। इसका मतलब क्या है भी जो कैथोड रेज हैं वो हीटिंग इफेक्ट को क्या कर रही हैं, प्रोड्यूस कर रही हैं। देखिए क्या बोल रही हूँ, when cathode rays strike a metal foil, वो एक जब मेटल फॉइल को स्ट्राइक करेंगी इट बिकम्स हॉट, वो गर्म हो जाएगा, it means it produces heating effect. वो क्या शो कर रहा है, हीटिंग इफेक्ट शो कर रहा है। तो इन दोनों को लिखिए, फिर थर्ड एक्सप्लेन करती हूँ। वीडियो को पॉज करके स्टूडेंट्स से नोट डाउन करना है। अब देखिए बच्चों नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, it causes ionization of gas. मतलब ये क्या करता है, उसको आयोनाइज कर देता है, आयंस में तोड़ देता है। जब वो आयंस में तोड़ेगा बच्चों तो इलेक्ट्रॉन्स एमिट होंगे, वहीं से इलेक्ट्रॉन्स की डिस्कवरी होगी। यानी कि the cathode rays causes ionization of gas through which is which it pass. जिस गैस से ये पास करती हैं उस गैस की आयोनाइजेशन कर देती है। तो आप क्या कीजिए, पहले इन प्रॉपर्टीज को लिखिए, फिर मैं आपको सिक्स्थ प्रॉपर्टी बताती हूँ। सो, अब आती है सिक्स्थ प्रॉपर्टी। सिक्स्थ प्रॉपर्टी क्या कहती है, they possesses penetrating effect. Students penetrate करने का मतलब होता है आर पार हो जाना, यानी कि क्रॉस कर देना, ठीक है। यानी कि आप सोच सकते हो पेनिट्रेटिंग मतलब मान लीजिए कोई ये, अ, सरफेस है, यहाँ से कैथोड रेज आ रही है, तो ये इसे क्रॉस करके पेनिट्रेट करके अंदर से निकल कर ये बाहर आ जाती है, ठीक है। सो इसे मैं क्या कह सकती हूँ, भी इनकी प्रॉपर्टी होती है they possesses the penetrating effect, मतलब ये इजीली पेनिट्रेट कर जाते हैं, ठीक है। That is easily penetrate through the thin foils of metal, metal के थिन फॉइल्स में से इजीली पेनिट्रेट करके बाहर निकल जाती हैं। सो सिक्स पॉइंट लिख लीजिए। अब देखिए seventh point, it produces X-rays. ये एक्स रेज प्रोड्यूस करती है when they strike against the surface of hard metals like tungsten. ये क्या करती हैं, ये एक्सरेज प्रोड्यूस करती हैं जब ये किसी हैवी, ठीक है, जब ये किसी हैवी सरफेस मतलब कि हार्ड मेटल के सरफेस से स्ट्राइक करेंगी तो एक्सरेज एमिट होंगी, ठीक है। तो ये भी प्रॉपर्टी है इसकी एक। तो स्टूडेंट्स इसे नोट डाउन कर लीजिए। अब देखिए बच्चों, ये जो आज के लेक्चर में हमने कवर किया, हमने सबसे पहले देखा एज हमारा चैप्टर का नाम है स्ट्रक्चर ऑफ एटम, तो एटम जो कि एक मिसकंसेप्शन हमें बताया गया था अभी एक स्मॉलेस्ट इंडिविजिबल पार्टिकल है, ठीक है, वो जो थ्योरी थी डाल्टन एटॉमिक थ्योरी वो फेल हो गई क्योंकि उसने कहा था एटम एक स्मॉलेस्ट इंडिविजिबल पार्टिकल है, बेसिकली वो नहीं था, वो तीन फर्दर फंडामेंटल पार्टिकल से बना था, इलेक्ट्रॉन से, प्रोटॉन से एंड न्यूट्रॉन से। सो, हमने सबसे पहले डिस्कवरी करी इलेक्ट्रॉन्स की, मतलब देखा भी इलेक्ट्रॉन्स की डिस्कवरी किसने की थी और कैसे की थी। तो हमने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया विलियम क्रूक का, वहाँ पर एक्सपेरिमेंट के साथ साथ ऑब्जर्वेशंस देखी, जिससे ये पता चला भी कैथोड रेज एनोड रेज की तरफ ट्रेवल कर रही थी, ठीक है, जो आयोनाइजेशन कॉज कर रही थी, जिसके कारण इलेक्ट्रॉन्स एमिट हो रहे थे।
तो हमें ये भी पता चला अभी इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो पॉजिटिव प्लेट की तरफ डिफ्लेक्ट हो जाती हैं जब उसे इलेक्ट्रिक फील्ड में लगाते हैं, यानी कि वो नेगेटिव चार्ज कंटेन करती हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स क्या कंटेन करते हैं, नेगेटिव चार्ज। सो हमने डिस्कवरी की थी इलेक्ट्रॉन की। सो, अगर आपको आज का मेरा लेक्चर जो है पसंद आया है बच्चों तो आप उसे लाइक कर दीजिए, बहुत पसंद आया है तो शेयर भी कर सकते हैं। एंड यस, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कीजिए। मेरे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर स्टूडेंट्स मैं आपको charge and mass of electron करवाऊंगी, उसके बाद डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन्स भी देखेंगे एंड न्यूट्रॉन्स भी देखेंगे। Hope you like my channel. Thank you.